सुल्तानपुर में एक विवाहिता महिला नाय के लिए दरदर की ठोकरे खा रही है। सुल्तानपुर के लिए पुलिस ने भी ततकाल आकाश को बुला का साक्षी को साथ रहने का निर्देश दिया। की बात तो यह है कि दो दिन बात आकाश ने उस घर में आना छोड़ दिया और कहीं और रहने लगा। परिशान साक्षी ने दोबारा नगर कोतवाली पुलिस से गोहार लगाई। पुलिस ने दोबारा आकाश को कोतवाली बुला लेकिन हैरान करने वाली बात तो यह रही कि अकेले आने के बजाए आकाश अपनी अधिवक्ता अंजली कुमार के साथ आया। साक्षी का आरोप है कि अधिवक्ता अंजली कुमार स्वयम नहीं चाहती कि आकाश साक्षी के साथ रहे। इतना ही नहीं पुलिस के सामने ही अधिवक्ता अंजली ने साक्षी को धंकी बी दे डाली। इसी से परशान साक्षी ने पुना नगर कोतवाली में शिकायत की। पती पत्नी के बीच मध्यवर्ता होने में अधिवक्ता को कोई काम नहीं है। ऐसे में जब भी कोई वारता हो तो उनकी दकन अंदाजी ना हो। साक्षी ने कहा कि वो अपने पती के साथ रहने चाहती है लेकिन अधिवक्ता की जाप्ती के चलते उसे अपने पती के साथ रहने नहीं दिया जा रहा है। क्या मामला आपका? क्या में अब जा करके पहला ओर्डर 15 अक्टूबर तो हुआ था 2020 को घर पूरे सस्वाली जन घर छोड़ करके भाग गया थे। उसी ओर्डर के कम्प्लाइंस में दूसरा ओर्डर अभी हुआ है बारा नवेंबर को और उस ओर्डर को लेकर मैं जब कोत्वाली गई तो मेरे कारी हस्बेंड और उनके अधिवक्ता अंजली वो दोनों लोग आई और मुझे ये कहा गया कि आप उसी घर में क्यों जाना चाहती हैं जहां आपके हस्बेंड रहते वहां क्यों पार रहते हैं मैंने जूटा बौला कि वो कहीं पर भी ले जा रहे हैं आप साथ जाईए मै और वहां से दूसरे दीनी हम घर छोड़ करके निकल गए मतलब मुझे महां छोड़ कर थे ना ही कोई वेवस्था खिर्की दर्वाजे महां के अभी भी ऐसे खुले हुए हैं यह देखे आप उन देख सकते हैं यह सारे खुले हुए लेकिन मुझे इस पर कोई अब्जेक्शन मुझे यह था कि हस्बंड मेरे रहे यह इसमें बेडरूम तक में कैमरा लगा हुए हुए मुझे बस यह था कि हस्बंड मेरे रहे लेकिन वो जब गायब रहे तो मैंने उनको कंटेक्ट किया उन्होंने मेरा फोन सुचॉफ कर लिया अपना फोन उनने सुचॉफ कर लिया क मेरे पती हैं मुझे नहीं पता वो कहा है बस उनको पता है मुझे किसी अधिवक्ता से कोई प्रॉबलम नहीं है लेकिन जब भी कुछ भी दिक्कत होती है कोई भी परिशानी होती है जब भी मैं अपने हस्बेंट को ढूलती हूँ कि वो कहां पर है तो जैसे ही कोई मीटिंग बुलाई जाती है कि हस्बेंट को बुलाई जा रहे हो मुझे कभी बोलने नहीं देती है हमेशा वो बीच में कभी भी कहते हैं कि तुम्हे नहीं बोलना है आकाश बिलकुल नहीं बोलेंगे में बोलूंगी और मुझे इसी को लेकर मुझे वो बॉर्रिनिग दे रही है कि मैं अधिवक्ता हूँ मैं तुम्हारी जिंदगे बरबाद कर दूंगी मैं तुम्हें चप्पल उठा के मारूंगी ठीक है अधिवक्ता का काम है पैर भी करना मैं यह नहीं कह रही हूँ लेकिन यहाँ यह है कि अगर माननी उचितम ने आया ले और ने आया ले यह कहती है कि अगर husband wife का कोई disputes है तो उसमें किसी तीसरे को बोलने का कोई राइट नहीं है लेकिन वो मुझे कभी भी कहीं पर भी वो मुझे बात नहीं करने देती है हमेशा मुझे धमकी देती है तो मैं जिन्दिगी बरबात कर दूगी और इसी के सिल्जले में मैंने एक application कोटवाली में दिया ये 28 तारीक को दिया कि इसमें मैंने साफ साफ लिखा है कि उनके खिलाब कोई भी कारवाई ना की जाए बस उन्हें समझाया जाए कि हमारे पती पत्नी के बीच में ना बोले अगर उनको नहीं रहना था तो वहां मुझे ले जाकर के अकेले कमरे पर छोड़े हुए हैं और एक साजिस किये हुए है और इसमें मुझे उनसे बात करने दिया जाता है केवल उनकी अधिवक्ता जो अंजली है बस वही बोलती है कोत्वाली में वीडियो मनाती है कोत्वाली में धंकी देती है मेरी प्रॉब्लम यह बस उनको समझाया जाए कि प्रशाशन के सामने प्रशाशन ने वहां पर मेरे हस्बिंड ने बोला कि जहां मैं चल रहा हूं वहां चलो प्रशाशन ने जब यह हुआ कि जब यह ले जा जाओ वहां जाने के वाश्च जब यह चोड़ के गायब हूए तो मैं प्रशाशन के पास ही आई क्यूंकि मेरा यहां पर कोई नहीं है या तो मेरा घरजन मेरा हजबंड है मेरे सस्वाल वाले हैं जो कि वह मुझे अकेले छोड़ दी है और प्रशाशन जब भी बुलाती ह तो पीछे-पीछे चाहे 12 बज़े रात को ही मेरे हस्बंड को क्यों ना भुलाए जब अगायब है तो पीछे-पीचे कभी भी ऐसा नहीं करती है कि मुझे उनसे कभी बात नहीं करने दिए। कहीं पर भी मुझे मतलब वो हमेशा कभी मुझे हस्बेंट से बात करने ही ने देती है